नमस्कार दोस्तों, Fast Study Planner पे आपका स्वागत है। देखिए, जैसा कि आपके ये क्वेश्चन जो वर्गमूल और वर्ग चले हुआ है चैप्टर, इसमें क्या है, आपकी तीन वीडियो गिर चुकी हैं और अभी एक दो वीडियो और गिरेंगी इसमें, और आपका ये कंप्लीट बिल्कुल सिलेबस हो जाएगा इसका वर्ग और वर्गमूल का, मतलब वर्ग और वर्गमूल चैप्टर बिल्कुल कम्प्लीटली हो जाएगा। देखिए, UPSSSC PET exam के लिए काफ़ी ही ये बेनिफिशियल रहेगी आपकी पूरी कंप्लीट वीडियो, तीन चार जो चार पांच वीडियो आएंगी आपकी, और अदर एग्ज़ाम के लिए भी काफ़ी ही अच्छे हैं ये। तो देखिए क्वेश्चन पे आते हैं हम, डायरेक्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं अब तो वर्ग और वर्गमूल के। देखिए जो पहला क्वेश्चन है, वन प्लस एक्स अपॉन एक सौ चवालीस बराबर है तेरह बटे बारह के, और इसमें ऑप्शन दिए गए हैं एक, बारह, तेरह, पच्चीस। तो देखिए इसमें दोनों तरफ स्क्वायर करने पर, तो दोनों तरफ जब स्क्वायर करेंगे हम तो वन प्लस एक्स अपॉन एक सौ चवालीस और बारह तेरह का स्क्वायर एक सौ उनहत्तर और बारह का स्क्वायर एक सौ चवालीस, इससे अंडर रूट हट गया स्क्वायर करने पर दोनों तरफ। अब एक्स अपॉन एक सौ चवालीस equal one six nine upon एक सौ चवालीस माइनस वन, इस तरफ चला गया वन, और एक सौ चवालीस एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चवालीस अपॉन एक सौ चवालीस, एक सौ उनहत्तर में से एक सौ चवालीस गए तो कितने बचे, एक सौ चवालीस और पाँच दो एक सौ चवालीस, तो इससे ये कैंसिल, तो x बराबर क्या आ गया पच्चीस। जो x बराबर आया है वो कितना है पच्चीस। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल हमारा सही है क्वेश्चन का। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, यदि टू की power n under root equal है चौंसठ, तो n का मान बताना है आपको, n का मान क्या है। देखिए दोनों तरफ स्क्वायर करने पर तो ये क्या आएगा टू एन और चौंसठ की पावर दो हो गया। देखिए जब स्क्वायर करेंगे तो ये अंडर रूट हट ही जाएगा और चौंसठ की चौंसठ स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए टू की पावर एन और चौंसठ को क्या लिखेंगे, चौंसठ गुना चौंसठ, और चौंसठ को देखिए क्या लिख सकते हैं दो के स्क्वायर में, दो गुना दो गुना दो, दो गुना दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस और बत्तीस दूनी चौंसठ।
तो दो दो चार, दो छः, तो दो की पावर छः। अब देखिए दो की पावर छः गुना दो की पावर छः, और इसे भी हम क्या लिख सकते हैं, दो की पावर बारह, क्योंकि छः घात जब अगर ये कंडीशन है दो की पावर छः गुना दो की पावर छः, तो हम इसे क्या करेंगे, जोड़ देंगे, गुना में घात जुड़ जाएंगी, तो दो की पावर बारह। अब देखिए इसमें कंपेयर करने पर ये रूल है, तो n बराबर क्या हो गया, बारह, घात से घात इक्वल होगी, तो n बराबर n का मान क्या है, n का मान पूछा था बारह, तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, इसमें हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में दिया गया है आपको यदि फोर की power n under root equal एक हज़ार चौबीस। अब इस क्वेश्चन में भी बिल्कुल ऐसे ही है, दोनों तरफ स्क्वायर करने पर तो क्या होगा, फोर की पावर एन और एक हज़ार चौबीस का स्क्वायर। अब देखिए फोर की पावर एन और एक हज़ार चौबीस गुना एक हज़ार चौबीस, एक हज़ार चौबीस को हम क्या लिख सकते हैं, चार गुना चार गुना चार गुना चार, चार चौक सोलह, सोलह चौका चौंसठ और चौंसठ चौका चार चौक सोलह का छः एक हासिल, छः चौक चौबीस और एक पच्चीस, दो सौ छप्पन। और दो सौ छप्पन चौका कितने होंगे, छः चौक चौबीस, चार दो हासिल, पाँच चौक बीस और दो बाईस, दो और दो हासिल, चार दूनी आठ और दो दस, एक हज़ार चौबीस। चार चौक सोलह, सोलह चौका चौंसठ, चौंसठ चौका दो सौ छप्पन और गुना चार। तो देखिए जो हम एक हज़ार चौबीस को क्या लिख, लिख सकते हैं, चार की पावर पाँच। देखिए चार की पावर एन हो गया यहाँ, और यहाँ चार की पावर पाँच गुना चार की पावर पाँच। अब फोर चार की पावर एन और ये जुड़ जाएंगे घात इसमें, ये क्या होगा, इसमें घात जुड़ जाएंगे। तो देखिए चार की पावर दस, तो एन बराबर क्या होगा यहाँ से दस, तो एन का मान कितना आया दस। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, इसका सी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है इसमें दिया गया है आपको कि अंडर रूट अट्ठारह हज़ार दो सौ पच्चीस बराबर है एक सौ पैंतीस के, और इसमें दिया गया है आपको अंडर रूट अट्ठारह हज़ार दो सौ पच्चीस प्लस एक सौ बयासी दो पाँच प्लस एक पॉइंट आठ दो दो पाँच और प्लस पॉइंट ज़ीरो एक आठ दो दो पाँच। अब देखिए, यदि अट्ठारह हज़ार दो सौ पच्चीस अंडर रूट एक सौ पैंतीस दिया गया हो तो आपको ये बताना है ये क्या होगा, इसका आंसर, इसका हल कर कर क्या आएगा ये। देखिए, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था वर्ग और वर्गमूल के बारे में, तो देखिए जो अट्ठारह हज़ार दो सौ पच्चीस यहाँ कितना हो गया एक सौ पैंतीस प्लस, अब अंडर रूट देखिए दशमलव के बाद में कितने अंक हैं, दो अंक, तो 135 तो आ गया इसका वर्गमूल, हमें पता है कि 18225 का वर्गमूल क्या है 135। तो कितने अंक बाद दशमलव लगेगा, तो एक अंक बाद, दशमलव के बाद में कितना अंक होने चाहिए एक, तो कितना हो गया तेरह पॉइंट पाँच प्लस यहाँ कितने जोड़े बने दो, तो दशमलव के बाद में कितने अंक होने चाहिए दो, तो यहाँ क्या लिखेंगे वन पॉइंट थ्री फाइव प्लस इस तरीके, यहाँ भी इस तरीके से ही एक जोड़ा दो तीन, तो दशमलव के बाद में कितने अंक होने चाहिए तीन, तो पॉइंट वन थ्री फाइव। और अब इनको आप ऐड कर दीजिए, तो 135 और तेरह पॉइंट पाँच और वन पॉइंट थ्री फाइव और पॉइंट वन थ्री फाइव। अब देखिए पाँच, पाँच और तीन आठ और पाँच और तीन आठ और एक नौ पॉइंट पाँच और तीन आठ और एक नौ और तीन और एक चार और वन, ये इसका आंसर एक सौ उनचास पॉइंट नौ आठ पाँच। तो किसमें कौन सा है, सी ऑप्शन इसका बिल्कुल हमारा सही है। देखिए यदि इसमें, इसमें दिया गया होगा 18225 का वर्गमूल 135, अब आपको इसमें, अब अगर जब हम वर्ग करते हैं किसी दशमलव वाले उसका संख्या का, तो हमें किस तरीके से जब हम बाहर आते हैं तो अंक दशमलव कहाँ लगाना होता है, इसका विशेष ध्यान रखना होता है बस, और आपने इसको ऐड कर दिया तो इसका आया एक सौ उनचास पॉइंट नौ आठ पाँच। अब देखिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन में जो दिया गया है बिल्कुल यही भी उसी की तरीके का ही है। देखिए छः हज़ार चौरासी बराबर है अठहत्तर, यदि छः हज़ार चौरासी का वर्गमूल कितना है अठहत्तर, तो आपको बताना है ये zero point zero zero six zero eight four plus zero point zero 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 six zero eight four.
देखिए ये जो लिखा हुआ है सवाल दिख ही रहा होगा आपको कि साठ पॉइंट एट फोर, तो यहाँ एक जोड़ा बना, तो अब क्या लिखेंगे अठहत्तर। हालांकि छः हज़ार चौरासी का जो वर्गमूल है वो कितना है अठहत्तर, तो कितने अंक पॉइंट दशमलव लगेगा सेवन पॉइंट एट। अब कितने अंक बाद दो जोड़े बने तो सेवन एट, और अब दो दो चार दो छः, तो तीन अंक बाद ज़ीरो सेवन एट, और अब कितने अंक बाद लास्ट वाले उसमें दो दो चार दो छः दो आठ, तो आठ अंक बाद ज़ीरो ज़ीरो सेवन एट। अब हम इनको ऐड कर देंगे, आठ आठ और सात पंद्रह, पंद्रह का पाँच एक हासिल, आठ और सात पंद्रह एक सोलह, छः हासिल, आठ और सात पंद्रह एक सोलह और पॉइंट एट। अब इसका देखिए क्या आंसर आया, eight point six six five eight. और आपको पता है दशमलव का विशेष ध्यान रखना है कि वर्गमूल से जब हम बाहर आएंगे तो दशमलव कहाँ लगेगी, इसका विशेष ध्यान रखना है और आंसर आपका आ जाएगा। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, eight point six six five eight, तो इसका बी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, six plus under root six plus under root six plus infinity, ये अनंत तक है, तो आपको बताना है ये क्या होगा। देखिए ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और ये भी क्वेश्चन आ जाता है काफ़ी बार। इसमें ट्रिक का पता होना चाहिए आपको कि जब भी ये सीरीज दी गई हो अनंत तक तो हमें क्या करना है। हमें यहाँ देखना है कि प्लस है अगर चिन्ह, तो देखिए इसके जो फैक्टर होंगे, फैक्टर कैसे होने चाहिए कि उनका गुना कर कर तो अगर गुना करें तो छः आना चाहिए और उनका अंतर कितना होना चाहिए एक। तो देखिए तीन दूनी छः, हमने फैक्टर करे तो तीन दूनी छः, और इसमें अंतर देखिए कितना है, जो अंतर है वो कितना है एक का। अब देखिए अगर जो प्लस की सीरीज है तो हमें क्या लेना है, बड़े वाली संख्या हमारी आंसर होगी। तो देखिए बड़ी वाली संख्या क्या है तीन, तो इसका आंसर क्या है तीन। देखिए कंडीशन देखनी है आपको कि सीरीज हमारी अनंत तक हो और जो क्वेश्चन ये चला हुआ है इसमें क्या कौन सा चिन्ह होना चाहिए, प्लस का। देखिए एक क्वेश्चन इसका आंसर तो वैसे तीन आ गया, इसका ए ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है। एक क्वेश्चन इसी के तरीके का मैं बताता हूँ माइनस का, अगर माइनस के चिन्ह की कंडीशन होगी, हालांकि ये घातांक और करनी में भी क्वेश्चन आएगा।
देखिए ये क्वेश्चन है, इसमें आपको देखना है कि माइनस की सीरीज, माइनस के चिन्ह है इसमें और सीरीज चली है अनंत तक। दो कंडीशन देख ली हमने। अब देखिए क्या करना है इसमें, जैसा कि मैंने बताया है कि आपको ऐसा फैक्टर करने हैं बारह के, तो अंतर कितना होना चाहिए उनका, एक। तो देखिए क्या करेंगे, चार तिया तीन चौक बारह, तीन चौक बारह करिए, हमें देखो कंडीशन फैक्टर हो रहे हैं तीन चौक बारह और अंतर कितना है एक। अब देखिए अगर जो माइनस की सीरीज है तो हमें कौन सा आंसर लेना है, छोटे वाला, तो इसका तीन आंसर है। अब देखिए अगला क्वेश्चन करते हैं। जो अगला क्वेश्चन है बारह सौ छियानवे इक्वल एक्स स्क्वायर, तो हमें क्या बताना है, एक्स का मान बताना है। देखिए बारह सौ छियानवे का जब हम वर्गमूल करेंगे तो हमें कंडीशन पता है कि यहाँ इकाई का अंक कौन कौन से के स्क्वायर में आता है। एक तो चार के स्क्वायर के में चार का स्क्वायर करेंगे सोलह, देखिए चार का स्क्वायर करा तो कितना आया सोलह, तो इकाई का अंक क्या है छः, और यहाँ पर छः का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा छत्तीस, इकाई का अंक क्या है छः। हालांकि ये मैंने पहली वीडियो में बताया हुआ है, अब मैं डायरेक्ट ही क्वेश्चन करने करूँगा। देखिए छियानवे, ये हो गया चार और छः इकाई का अंक। अब देखिए बारह, बारह किस किस के स्क्वायर के बीच में लाई करता है। जब हम तीन का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा नौ, और चार का स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा सोलह, नौ और सोलह के बीच में तो हम क्या लेंगे तीन संख्या, और तीन से अगली संख्या क्या है चार, चार तिया बारह। अब देखिए ये बराबर है, इससे कंपेयर करा तो बराबर है। एक यहाँ बहुत बड़ा फंडा है, देखिए अगर हम ये बराबर हैं तो अब हम कौन सी संख्या लेंगे, ये भी तो अगर जो ये छोटा होता, अगर ये ग्यारह होता है और कुछ होता है इससे बारह से छोटा, तो हम छोटे वाली संख्या को टिक करते और चौंतीस आ जाता है इसका, पर नहीं, अब अगर ये बराबर है तो हमेशा बड़े वाली संख्या लेनी है छत्तीस। तो बारह सौ छियानवे का जो वर्गमूल है वो कितना है छत्तीस, तो छत्तीस हुआ एक्स स्क्वायर, तो एक्स बराबर क्या होगा, एक्स बराबर होगा छः। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल हमारा सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में दिया गया है आपको one upon under root nine minus under root eight minus one upon under root से eight under root seven plus one upon under root seven minus under root six.
plus one upon under root five minus under root four. आपको ये बताना है ये क्या होगा, इसका आंसर क्या है। देखिए इसमें क्या करना है आपको, जो हर में दिया गया है उसके विपरीत चिन्ह का गुना करनी है ऊपर और नीचे। तो देखिए वन अपॉन अंडर रूट जो ये दिया गया है one upon under root nine minus under root eight, तो गुना किसकी करनी है, one under root nine plus under root eight upon under root nine plus under root eight. इस तरीके से आपको सभी में गुना करनी है। यहाँ under root eight minus under root seven, यहाँ किसकी गुना करनी है, under root eight plus under root seven upon under root eight plus under root seven. अब देखिए कंडीशन कैसे बनेगी इसमें, जब हम इसे करेंगे तो under root nine plus under root eight upon इसमें नौ और माइनस आठ, तो कितना बचा एक। हर तरी हर तरफ यही कंडीशन होगी। तो देखिए अब मैं डायरेक्ट यहाँ करता हूँ, इसमें under root nine plus under root eight और यहाँ क्या बचेगा एक। इस तरीके से यहाँ भी under root eight plus under root seven और यहाँ क्या बचा वन। हालांकि मैं इसे ब्रैकेट में ले लूँगा। यहाँ कितना है under root seven plus under root six और यहाँ कितना एक बचा, under root six plus under root five और यहाँ कितना बचा एक। अब यहाँ देखिए under root five plus under root four upon four ही था ना, अपॉन वन। अब देखिए इनको मैं करता हूँ under root nine plus under root eight minus, ये चिन्ह चेंज हो जाएगा, under root eight minus under root seven plus under root seven plus under root six minus under root six minus under root five plus under root five plus under root four. अब देखिए जो इसमें कैंसिल हो रहा है उसे आप कैंसिल कर दीजिए, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल, इससे ये कैंसिल हो गया, तो कितना बचा under root nine plus under root four. अब देखिए नौ का वर्गमूल कितना होगा तीन, और चार का वर्गमूल कितना होगा दो, तीन और दो पाँच। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, इसका सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। तो इसका क्या आंसर आया, सी पाँच इसका आंसर है। देखिए क्वेश्चन बिल्कुल भी बड़ा नहीं होता, आपका समझने का दायरा होना चाहिए। ये वैसे ऐसा देख के कि आप ये बड़ा क्वेश्चन लिख रहा है या ऐसा है, कुछ नहीं है। आपको देखना है कि इसमें क्या ट्रिक लगेगी और किस तरीके से आपको ये समझ में आ रहा है।
अब देखिए अगला क्वेश्चन, यदि अंडर रूट थ्री बराबर है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ये तो इसकी वैल्यू है, अंडर रूट थ्री की जो वैल्यू है one point seven three two है। अब दिया हुआ है तो आप ये बताइए कि under root three upon four क्या होगा। देखिए under root three upon under root four, under root four क्या होगा, दो, और इसकी वैल्यू क्या है one point seven three two upon दो। अब इसे डिवाइड कीजिए इसको, तो कितना डिवाइड करा, इसे करेंगे हम तो पॉइंट सोलह आठ और छः और छः, तो इसका आंसर क्या है पॉइंट एट सिक्स सिक्स। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही है, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल हमारा सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अंडर रूट सिक्स बराबर है two point four four nine, तो आपको बताना है तो three under root two upon दो under root three, three under root two और टू अंडर रूट थ्री, ये बताना है। देखिए इसमें क्या है, हम इसको तीन को क्या लिखेंगे, तीन को लिखेंगे अंडर रूट थ्री गुना अंडर रूट थ्री और गुना अंडर रूट टू, और टू को हम क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट टू गुना अंडर रूट टू और अंडर रूट थ्री। देखिए क्यों, क्योंकि हम तीन को क्या लिख सकते हैं, अंडर रूट थ्री गुना अंडर रूट थ्री, और under root three under root three कितने होंगे, थ्री। इसी तरीके से हमने लिख लिया इसको। अब देखिए इससे कैंसिल और इससे ये कैंसिल, तो कितना बचा, under root three upon under root two. अब देखिए यहाँ क्या करोगे आप, इसमें अंडर रूट टू से गुना कर दीजिए, under root two upon under root two, तो यहाँ कितना हो गया अंडर रूट छः और अपॉन दो। अगर हम ऊपर नीचे किसी भी संख्या से गुना करेंगे तो कोई हंस और हर में तो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, इक्वल होते हैं एक। तो under root six upon upon two, तो देखिए अंडर रूट सिक्स का मान क्या है two point four four nine upon two, तो इसे डिवाइड कीजिए आप one one point two two और ये कितना आएगा फोर फाइव, तो इसमें आ गया ये। तो देखिए कौन सा ऑप्शन सही है इसका, बी ऑप्शन इसका हमारा बिल्कुल सही है, one point two two four five.
अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में क्या दिया गया है आपको, under root two one point, इसकी जो वैल्यू है वन फोर टू, और आपको बताना है तो आप बताइए seven upon three plus under root two. देखिए इसके विपरीत आप इसका जो विपरीत होगा वो कितना होगा, three minus under root two, तो उससे गुना कीजिए अंश और हर में, तो seven upon three minus under root two upon three minus plus under root two और three minus under root two. देखिए ये क्या होगा, इसमें नौ माइनस दो, तो ये नौ माइनस दो कितना हुआ, सात, इससे ये कैंसिल, तो three minus under root two ये हुआ। अब देखिए three minus under root two की वैल्यू क्या दी गई है, one point four one four two, और आप इसमें से घटा दीजिए इसको। तो देखिए जो घटाएंगे हम three point zero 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 one point four one four two. अब देखिए दस में से दो गया आठ, और नौ में से चार गई पाँच, और नौ में से एक गया आठ, और नौ में से चार गई पाँच, और दो में से एक गया एक, तो one point five eight five eight. तो देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन सही है हमारा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, अगले क्वेश्चन में आपको दिया गया है under root seven plus under दो अंडर रूट दस, और इसमें आपको ऑप्शन दिए गए हैं चार। देखिए ऐसा क्वेश्चन काफ़ी बार आया हुआ है, और एनटीपीसी और ग्रुप डी और इनमें तो काफ़ी बार ही, और UPSSSC PET में भी थोड़ा इसी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाएगा। हालांकि किस तरीके का भी पूछा जाए, इसमें मैं सारी जो चार वीडियो या पांच वीडियो लाऊंगा, इसमें सब कुछ क्वेश्चन हाई से हाई लेवल और लो से लो सब कुछ करवाऊंगा कम्प्लीटली। आपको फिर कोई कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है इन्हीं क्वेश्चनों की। देखिए under root seven plus two under root ten ये दे दिया इसमें। अब इसमें ऑप्शन दिए गए हैं under root five plus under root two और under root three plus under root two, under root six plus one और two plus under root five. अब देखिए हम इसे अंदर वाली जो संख्या ये दिया गए हैं इन्हें हमें स्क्वायर बनाना है। तो देखिए हम क्या करेंगे इसमें, अंडर रूट सेवन प्लस दो अंडर रूट, इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं पाँच दूनी दस। देखिए पाँच गुना दो, लिख दिया। अब देखिए सात को भी क्या लिख सकते हैं हम, under root under root five का square plus under root two का square plus two under root दस, लिख हो गया। हालांकि आप ऐसे लिख दीजिए इसमें फाइव मल्टीप्लाई टू। अब देखिए ये और ये इसके बराबर है, ठीक है। तो अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, अगर ये फॉर्मूला बन रहा है A square plus B square plus two A B का, तो इसे देखिए हम क्या लिख सकते हैं, under root under root five plus under root two का स्क्वायर। अब देखिए अंडर रूट से स्क्वायर हट गया तो कितना बचा, under root five plus under root two. जब इसका वर्गमूल करेंगे तो under root five plus under root two बचा। तो देखिए कौन सा ऑप्शन है हमारा, ए ऑप्शन बिल्कुल हमारा इसमें सही है। आपको देखना है इसमें फैक्टर करने हैं, अगर जो हम इसका स्क्वायर करेंगे तो कितना आएगा, सात आना चाहिए, इसका विशेष ध्यान रखना है। और ये आपका आंसर आ गया under root five plus under root under root two. तो इसका ये ऑप्शन बिल्कुल सही है हमारा। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, zero point zero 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 five nine zero four nine, ये आपको बताना है। देखिए ऑप्शन इसमें चार दिए गए हैं और इसमें दो सौ तैंतालीस के मतलब चारों ऑप्शन या तीन ऑप्शन इससे रिलेटिव हैं। तो हमें ये तो पता चल गया कि उनसठ हज़ार उनचास का जो वर्गमूल है वो कितना है, दो सौ तैंतालीस। ठीक है जी, आगे चलिए। अब ये और देखना है, तीन ऑप्शन दिए गए हैं इसमें इसी तरीके के और उसमें दशमलव लगना है, और एक डी ऑप्शन इसमें दिया गया है कि इनमें से कोई नहीं, और हमको पता है कि उनसठ हज़ार उनचास का जो वर्गमूल है वो दो सौ तैंतालीस है, ऑप्शन से पता ही चल गया है हमें। अब यहाँ देखना है कि दशमलव कहाँ लगाएंगे हम, एक जोड़ा, दो, तीन, चार। तो इसमें हमें पता चला कि दशमलव के बाद में कितने अंक होने चाहिए, चार अंक हमारे होने चाहिए। तो देखिए वन टू थ्री और एक एक्स्ट्रा हमने जीरो लगाया तो point point zero two four three. तो इसमें ऐसा कौन सा ऑप्शन है, तो इसमें बी ऑप्शन बिल्कुल हमारा सही है। अब देखिए जो अगला क्वेश्चन है, under root five equal two point, ये लास्ट क्वेश्चन है आपका। और तो यदि अंडर रूट फाइव इक्वल है two point two three six के, तो one upon under root five ये क्या होगा।
देखिए इसमें वैल्यू दी गई है अंडर रूट फाइव की two point two point two three six, तो आपको one upon two under root five को हल करना है। देखिए मैं क्या करूँगा, हम क्या करेंगे इसमें अंडर रूट फाइव ऊपर से गुना कीजिए अंश में और अंडर रूट फाइव की हर में कीजिए, तो अंडर रूट फाइव अपॉन कितना हो गया फाइव, क्योंकि अंडर रूट फाइव के अंडर रूट फाइव की गुना करेंगे तो कितना हो गया फाइव। अब देखिए अंडर रूट फाइव की की वैल्यू क्या है टू पॉइंट टू थ्री सिक्स और अपॉन फाइव, जब इसे हम भाग करेंगे तो कितना आएगा पाँच चौक बीस और दो पाँच चौक बीस और पाँच सते पैंतीस और पाँच दूनी दस, तो इसमें कितना आया zero point four four seven two. तो इसमें कौन सा ऑप्शन सही है, इसका सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है। देखिए एक बार और देखते हैं, पाँच चौक बीस और दो और पाँच चौक बीस और तीन छः पाँच सते पैंतीस और दो दस, तो ये बिल्कुल सही है हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल हमारा इसमें सही है। तो देखिए ये हमारे क्वेश्चन हो चुके हैं सारे, और जैसा कि मैंने बताया है कि UPSSSC में आपकी पूरा वर्गमूल और वर्ग आपका बिल्कुल कम्प्लीटली फिनिश हो जाएगा। आप इनको प्रैक्टिस कीजिए इन्हीं क्वेश्चनों को जितने मैंने करवाए हैं, और शुरू जो की जो दो वीडियो गिरी हैं मैंने उनको आप समझकर जब इन क्वेश्चनों को कीजिए, आपके विशेष रूप से ही मैं बता रहा हूँ कि आपके बिल्कुल आराम से हल होंगे। और हाँ, मैथ में एक विशेष चीज़ क्या है, आप इसको जितना ही प्रैक्टिस करेंगे ये आपका उतना ही फ्रिक्वेंटली आपके क्वेश्चन होंगे। और धन्यवाद।